तो जी है बच्चों हम लोग question number 10 देख रहे हैं 9 तक का मैंने आपको home बढ़ दिया था तो जिस तरह से आपको दिख रहा हुआ कि यहां लिखा हुआ है कि in triangle PQR जहां पे triangle PQR एक right angle triangle है और Q पर right angle बन रहा है Sum of two side are given to you and one single side is also given to you तो आपको मालूम करना है ग्याद करना है sin P, cos P और 10 P की value ठीक है ना तो सबसे पहले हम लोग drawing बना लेते हैं ठीक है और drawing बना के अपना जो right angle है वो हम बना लेंगे वो हम बना लेंगे Q पर ठीक है यह रहा हमारा Q तो obviously यह हो जाएगा P और यह हो जाएगा R तो यह हो गया हमारा right angle प्रेंगल PQR ठीक है और इस प्रकार से हम सवाल को लेतार आगे बढ़ते हैं उन्होंने कहा था कि PR मैं QR एड़ करते हो तो 25 आता है और PQ की value आपकी 5 cm रहती है ठीक है आपकी PQ की value 5 cm रहती है और इन दोनों का value आपका 25 cm आता है ठीक है आप सबसे पहले क्या करोगे आप लेट कर लो QR को X ठीक है तो PR प्लस QR आपका 25 था याने PR प्लस X एक्वल तो आपका 25 था तो PR की value हो जाएगी 25 माइनस X राइट okay okay now you have PR is 25 माइनस X QR is X यूजिंग पाइथा गोरस थियोरम इन राइट ट्राइंगल ट्राइंगल के नाम बोलो PQR वेर P R का स्क्वेर एक्वल टू P Q का स्क्वेर प्लस Q R का स्क्वेर सबकी वैलु रख दो P Q is 5 Q R is X दोनों का स्क्वेर किया और इधर हो जाएगा 625 माइनस X का होल स्क्वेर तो यह हो जाएगा 625 प्लस X स्क्वेर माइनस 2 मल्टिप्लाइब बाइ 25 मल्टिप्लाइब बाइ X A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर माइनस 2 A B का फॉर्मला रखने पर 5 का स्क्वेर होता है 625 एक्स स्क्वेर की वैलु एक्स से स्क्वाइर यह हो गया 50 X 625 इस तरफ दिया हुआ है उधर का 625 इधर आ गया 0 बचा वहां ठीक है यह दोनों कड़ गए यह दोनों कड़ गए कि हाओ पॉसिबल वेट असल में यह आपका 5 का स्क्वाइर होना तो 25 जब उधर पर 25 जाएगा तो 625 से 25 माइनस होगा तो रिजल्ट देगा आपका 600 वह भी प्लस का और यह रिजल्ट आया 50 X equal to 0 600 equal to कितना हो जाएगा 50 X 600 divided by 50 यह कितनी वैल्यू आ जाएगी 12 X की वैल्यू आ गई 12 ठीक है आपको पी आर और क्यू आर आपका आ जाएगा और पी आर कितना था 25 माइनस X 25 माइनस 12 ठीक है और गिवन है आपका पी क्यू ठीक है इन तीनों वैल्यूस का यूज करके बाकी निकाल लो उन्होंने बोला था साइन पी निकालना, कॉस पी निकालना और टैन पी निकालना ठीक है अब ध्यान से देखो थोड़ा सर वीजन टाइप का हो रहा है अगर ये acute angle triangle है P तो इसके सामने वाला होगा हमारा perpendicular QR और ये होगा हमारा base क्योंकि base acute angle से लगा हुआ होता है तो P Q is base अपन थोड़ा यहां रफ में लिख लें P Q base है P के respect में ठीक है QR कौन है परपेंडिकुलर है और PPR क्या है hypotenuse है तो ये हमारा रफ हमको useful होगा ठीक है आईए वहाँ चलते हैं तो साइन P का मतलब होता है परपेंडिकुलर डिवाइड बाई हाइपोटेनियस बेस अपन हाइपोटेनियस और परपेंडिकुलर अपन हाइपोटेनियस ठीक है तो आपको इनकी वरिल ले ले हैं वहाँ परपेंडिकुलर हमारा हिंट में था QR और PR is हाइपोटेनियस ठीक है बेस वाउस PQ तो QR डिवाइड बाई PQ इनकी आप वरिल लिखिये यही आपके आंसर्स होंगे ठीक है तो QR कितना है 12 है PR कितना है 13 है PQ 5 है PR 13 है और यह आपका 12 अपन 5 है यह रेशियो हैं में सैंटिमीटर वग्यरा यसी यूनिट्स नहीं आती है ठीक है तो यह सम मैं आपको दिखाना चाहूंगा आप इसको नोट कर लेना कि सम यहां से स्टार्ट हुआ था है ठीक है मैं इसका आपको इप इडियेफ भी सेंट कर दूंगा एकट्टा यह आपको दसम सवाल है अच्छे से लिखते है ठीक है ओके आप इसको आराम से देख लीजेगा और इसको दोबार लगाने का प्रयास किजिएगा अब हम देखते हैं true false ठीक है इसमें कह रहा है कि state whether the following are true and false and justify your answer इसमें अपन कुछ statement लिखना पड़ता है ठीक है एक्जाम में नहीं आता है यह justify करने के लिए लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि how to justify value of 10 a is always less than one ठीक है क्योंना अभी एक काम करते हैं अभी हम एक काम करते हैं कि सबसे पहले अपने कुछ exercises वर्क वगेरा है वो पहले कर लेते हैं 8.3 तक फूरा कर लेते हैं फिर आपकी true false जो है जो पूरे जंबर्ड है पूरे chapter से मतलब दिखते हुए प्रतीत हो रहे हैं तो यह अपन कर लेंगे ठीक है चलो अभी आपकी समक्षम मैं कुछ examples लेके जा रहा हूं सबसे पहले example 1 पर अपन study करते हैं फिर यह आपके homebox रहेंगे simple है आपको 10a की value दी है 4 upon 3 आप perpendicular upon base को आप 4 upon 3 के equal रखे perpendicular को 4x और base को 3x माल लीजेगा ऐसा सवाल अपन फिर पिशले वीडियो में लगा चुके हैं उसकी value से आप hypertenious निकाल लेना ठीक है आप 4x और यह जो 3x है इसकी मदद से आप perpendicular निकाल लेना वो आपका 5x आएगा फिर जो बाकी के technometric ratio है 10 के अलावा क्या बसता है sine, cos, cot, cosec, cosec है ना तो यह आप लोग निकाल सकते हैं ठीक है तो यह आपका बहुत easy वाला है ऐसा सवाल अपन पहलोग कर चुके हैं ठीक है फिर वो example 2 में बोलता है कि b and q दो acute angle है यह देख रहे हैं आपको b and q ठीक है यह एक important question है आपका ठीक है example 2 अगर b and q दो acute angle triangle है तो इनको equal proof करो अगर sin b वरावर sin q आपको दिया हो तो सबसे पहले हम आपके समक्ष दो drawing बना लेंगे यह रहा आपका छोड़ा वाला triangle यह b है यह रहा बड़ा वाला triangle यह आपका q है ठीक है a b c p q r triangle a b c and triangle p r q are right angled triangles where angle c equal angle r equal 90 degree क्यों भाई क्योंकि वो आपके right angle triangle के right angles हैं ऐसा आपका diagram आपसे बोलता है ठीक है angle b और angle q दो acute angle है जिसमें आपको दिया हुआ है कि sin b की value sin q के बराबर होती है तो प्रूफ करो कि b equal q है ना तो आप जानते हैं कि sin b की value होती है पर्पेंडिकुलर डिवाइड बाई हाइपटैनियस तो b के साफ एक पर्पेंडिकुलर होगा हमारा a c ठीक है और हाइपटैनियस होगा हमारा a b और इसके साफ एक पर्पेंडिकुलर होगा हमारा p r और हाइपटैनियस होगा हमारा p q अल्राइट ठीक है अब हम इसमें जरा सा क्रॉस मल्टिप्लाइ कर दें a c divided by pr equal a b divided by p q equal में आप x मान लो ठीक ऐसा करने से आपको इस कहानी से ये सिख्षा मिलती है कि क्या होता है कि c r का मल्टिप्लाइए इधर कर दो a b का मल्टिप्लाइए इधर कर दो या फिर इनको अल्टीपल्टी कर दो समझ रहो या आप दौनों तरफ आप यह भी आर से डिवाइड दे दीजे तो इधर पर मतलब प्यार आएगा तो प्यार से प्यार कैंसल हो जाएगा और यहां पर एक नया प्यार बढ़ जाएगा और एबी से मल्टिप्लाइ कर दी दौनों तरफ तो जो ऊपर बढ़ेगा व स्पर्पना करो कि पर्पेंडिकुलर अपोन पर्पेंडिकुलर इनका एक प्रोपोंर हमको एक क्वेल दिया हुआ है बी सी और क्या in proportion, if sides are in proportion, then these triangles are similar, ठीक है, आप यहाँ एक statement लिख देना, कि since sides of triangles are proportional, hence, triangle ABC is similar to triangle PQR, यह आपका chapter 6 में सिखाये जाएगा, hence, angle B equal to angle Q, क्यों, उस similarity criteria लग जाते हैं, है ना, क्या, कि angles are equal of two similar triangle, यह सवाल थोड़ा सा सरके उबर से गया होगा, कि जब मैं आपको chapter 6 कराऊंगा ना, जब इस सवाल को मैं आपको दुबारा बताऊंगा, अभी फिरहाल को इतना है, आज़े दुबारा देखते हैं, सबसे पहले दो triangle को बनाया, फिर मैंने यह बताया कि, जो right angle है, वो c और r पे बन रहे हैं, याने कि c और r हमारे बराबर हैं, ठीक है, और यह sides हमारी मत्रप्रपोश्चनेट हैं, क्योंकि sin b और sin q आपस में equal हैं, तो इनके जो formula होते हैं, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, पी आर इधर ले गए, इसको x के बरावर माल लिया, ने कि एक सेम रेशियो माल लिया, फिर इसमें यह बताया कि, जब हमारे sides proportional होती हैं, तो triangle similar होते हैं, और similar triangle के angle equal होते हैं, यह अपने statement दिया, यह अपना proved हो गया, इतना कराईएगा, बुक में थोड़ा बढ़ा दिया है, वो थोड़ा cbsc के इस तरका है, आप से इतना कराईएगा, ठीक है, उन्होंने क्या है, कि जो third side है ना, उसको भी उन्होंने ले लिया है, वो पायदगुरस तेरम, ठीक है, तो जब मैं आपको similar triangle बताऊंगा, तो इतना भी मतलब position उस 3 कहता है कि consider triangle a, c, b, आप इस triangle को जड़र consider करिए, इसमें b, एक acute angle triangle है, और दो side की value दी हुई है, 29 और 21, याने hypotenuse बेस की value आपको दी हुई है, आपको perpendicular की value निकाल नहीं है, you can find by using your पायदगुरस तेरम, ये आपने पायदगुरस तेरम से ये निकाल दिया, अब आपको cos square theta theta plus sin square theta की value निकाल लिए, जो कि आपकी value आएंगी 20 divided by 29 और 21 divided by 29 ठीक है, फिसे आप इस square वाले statement में value पुट कर दीजे, दौनों के square add करने पर आपका answer आएगा 1 तो आपकी पहले वाले की value हो जाएगी 1 और दूसरे वाले की value हो जाएगी 41 divided by 841 तो ये आपका homework होंगे सारे examples, आपको solve करिएगा, simple है, पर पाइथागोरस theorem यूज़ हुआ है, ठीक है, इसके बाद आपका example 4 वहाँ पे आएगा, यहाँ आपको sin A into cos A का 2 times equal to 1 होता है, तो पहले आपको sin A across A की value चाहिए, जो कि इस right angle triangles के थित्रू आपको मिलेगी, कब मिलेगी जब आपको 10 A की value 1 दी हो ठीक है, जब आपको 10 A की value 1 दी हो, तो 10 A की value 1 तब होती है आपकी, जब आपका perpendicular और base, सेम हो, ठीक है, ओके, परपेंडिकुलर और base आपका सेम हो, क्योंकि perpendicular अपन बेस होता है हमारा 10, अगर A, B और B, C बराबर होंगे, तो यह आपके मितलब जो एक ratio निकल के आता है, कि परपेंडिकुलर और base, इस A के साब एक शोगा मतलब B, C अपन A, B, जब दोनों सेम होंगे, तो यह आपके cancel हो जाएंगे, है ना, यानि कि वो दोनों आपके मितलब बराबर हैं, अगर यह दोनों बराबर हैं, तो आप Pythagoras Theorem का यूज करके निकाल सकते हो, कि A, B और B, C दोनों की value K है, Pythagoras Theorem से हमने अपना hypotenuse निकाल लिया, K root 2, ठीक है, अब आपको sine A की value वहाँ पर लगनी है, आपने इस तरह से यह निकाल दिया, और उसमें, उसके LHS में value रखके, आप आपने RHS उसको proof कर दिया, ठीक है, यह करने का प्रयास कीजेगा, उसके पहले 8.1 लगाईएगा, आपको समझ में आना, चालू हो जाएगा, ठीक है, नहीं बनेगा, तो फिर मैं बताऊंगा, एक्जामपल 5, एक्जामपल 5 कहता है कि in right angle triangle, OPQ where P is at, is a right angle triangle, I mean is a right angle, OP is 7, OQ minus PQ, अभी अपने एक plus वाला सवल लगाया था ना, यह वाला, है ना, बिलकुल उसी के जैसा है, मैंने इसमें QR let कर लिया था, आप इसमें एक काम करिएगा, OQ let कर लिजेगा, या फिर मतलब PQ let कर लिजेगा, आपकी अगली value automatically आ जाएगी, और जो इन लोगों जिस तरह से लगाया है, आप मतलब वो काम भी कर सकते हैं, कि इन्होंने क्या किया है, OQ के equal में, यह PQ उस तरफ ले गए, right hand तरफ तो हो गया 1 प्लस PPQ, तो ज़र 1 प्ल PQ आपकी दोनों तरफ हैं, इसमें A प्लस B का whole square का formula रखा, यह आपकी cancel हो जाएंगे, 1 प्लस 2 PQ equal to 7 का square हो जाएगा, solve करेंगे तो आपको PQ की value आपको 25 cm मिल जाएगी, और value पुट करेंगे तो आपकी इसकी value 25 आजाएगी, फिर बाकी के जो remaining trigonometric ratios हैं, वो आप निकाल सक है, जादा के लिए example 10, question 10 को आप consider करिएगा, आपकी समझ में आना चालो हो जाएगा, ठीक है, अभी मैं इसके आपको वो दे देता हूँ, PDF, तब तक के लिए, बाई, अगले वीडियो में हम 8.2 को को discuss करेंगे, ठीक है, बाई-बाई